नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए अभी हाल ही में होने वाली Tgt-Pgt परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए आज की क्लास के अंतर्गत हम करेंगे Tgt-Pgt Hindi का प्रैक्टिस सेट नंबर तीन, जिसमें आपको साहित्य और व्याकरण से संबंधित वे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलेंगे जो कि पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। कुछ नए प्रश्न भी आपको देखने को मिलेंगे और कुछ पुराने प्रश्न बार बार रिपीट होने वाले प्रश्न भी आपको इन प्रैक्टिस सेट के माध्यम से देखने को मिलेंगे। एक एक प्रश्न को हम विद सॉल्यूशन के साथ, विद एक्सप्लेनेशन के साथ, अर्थात व्याख्या सहित करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि आप सभी को पता है तथ्यों की बार बार रिवीजन करने से ही हमें सफलता मिलेगी। निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। इसको ये मैं जो आपको बार बार ये लाइन में आपको बोलती हूँ ताकि आप जो है निरंतर अभ्यास करते रहे, प्रश्नों की बार बार रिवीजन करते रहें। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं आज की क्लास की। और एक बात और बता देना चाहती हूँ, Tgt-Pgt परीक्षाओं के लिए तो ये इम्पोर्टेंट है ही, साथ में उन सभी परीक्षाओं के लिए भी ये मददगार साबित होंगे जिसमें हिंदी और व्या हिंदी साहित्य और व्याकरण संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे किसी भी स्टेट से संबंधित और कोई अन्य परीक्षा हो Tgt-Pgt के अतिरिक्त, जैसे कि यूपी पुलिस हुई या फिर लेखपाल की परीक्षा हुई या रेलवे की परीक्षा हुई, काफ़ी सारी परीक्षाएँ ऐसी हैं हमारी जो कि जिसमें कि हिंदी साहित्य और व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो सभी के लिए ये क्लास मददगार साबित होगी। साथ ही एनटीए नेट की परीक्षाओं के अंतर्गत भी पूछे जाने वाले प्रश्नों के लेवल के प्रश्न हमने यहाँ पर लिए हैं। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं। प्रश्न नंबर एक, प्रेमचंद की पहली हिंदी कहानी कौन सी मानी जाती है? प्रेमचंद जी की पहली हिंदी कहानी पूछी हुई है भाई। प्रश्नों को आपको ध्यान से पढ़ना है, समझना है, फिर ऑप्शन जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनके आधार पर ही आपको प्रश्नों का उत्तर देना है। आंसर हो जाएगा हमारा पंचपन्वेश्वर। अगर आंसर ऑप्शन में एक कहानी और होती प्रेमचंद जी की जिसका नाम है सोत, अगर ये कहानी ऑप्शन में दी हुई होती तो प्रेमचंद जी की पहली हिंदी की कहानी जो है सोत मानी जाती है, जिसका प्रकाशन जो है पंचपन्वेश्वर से पहले हो चुका था 1915 में और पंचपन्वेश्वर जो है 1916 में आई थी। तो इसी तरह हमें हर एक प्रश्न को उनके ऑप्शनों के आधार पर देखते हुए चलना है, क्योंकि कई सारे बच्चों का ये होता है कि मैम इस बुक में आंसर ये दिया होता है, उस बुक में ये दिया हुआ होता है, हम आंसर क्या लगाए। बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं हमारे हिंदी साहित्य के अंतर्गत जो आपको कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट आपको प्रश्न से संबंधित आ रहा हो तो जब आप प्रश्नों की बार बार रिवीजन करो किसी भी बुक के माध्यम से, तो आप कमेंट बॉक्स में उस प्रश्न का आंसर जो है पूछ सकते हो। मैं पूरी पूरी कोशिश करूँगी सही आंसर बताने की। तो देख लेते हैं, प्रेमचंद की प्रथम कहानी जो है पंचपन्वेश्वर मानी जाती है, जो कि ग्रामीण पृष्ठभूमि पर आधारित है। प्रेमचंद को कहानी सम्राट या फिर कथा सम्राट भी कहा जाता है या उपन्यास सम्राट आदि नामों से जाना जाता है। और प्रेमचंद जी के अन्य नाम और क्या है? धनपत राय नाम से भी जाना जाता है प्रेमचंद जी जी को। और नवाब राय नाम से जो ये उर्दू में लिखते थे, कथा सम्राट की उपाधि जो है बंगला कवि शरत चंद्र ने दी थी। उसके बाद देख लेते हैं आगे अगला तथ्य प्रेमचंद जी से संबंधित। प्रथम उर्दू कहानी संग्रह कौन सा माना जाता है प्रेमचंद जी का? पहली कहानी आप लोगों ने देख ली पंचपरमेश्वर। अब पूछी हुई है कि प्रथम, अब हमारा पॉइंट है कि प्रथम उर्दू कहानी कौन सी है प्रेमचंद जी के कहानी संग्रह पूछा हुआ है। प्रथम उर्दू कहानी संग्रह रहा है प्रेमचंद जी का, वो है सोजे वचन वतन। सोजे वतन जो है 1908 ईस्वी में कानपुर से जमाना प्रेस में प्रकाशित किया किया था और ये इस पर जो है रोक भी लगा दी थी इस रचना पर। उसके बाद देख लेते हैं प्रेमचंद नाम से पहली कहानी बड़े घर की बेटी रही है। तो प्रेमचंद नाम से जो उन्होंने लिखी, पहले नवाब राय नाम से उर्दू में कहानियाँ या रचनाएँ लिखते थे, लेकिन फिर वे बाद में प्रेमचंद नाम से जो रचनाएँ करने लगे तो ये बताया हुआ है कि प्रेमचंद नाम से पहली कहानी जो लिखी उन्होंने वो लिखी बड़े घर की बेटी 1910 ईस्वी में। I hope आप समझ रहे होंगे। बढ़ते हैं आगे। हिं, पहली हिंदी कहानी, तो प्रेमचंद जी की पहली हिंदी कहानी मैंने आपको बताया ही था, सोत मानी जाती है 1915 की। बच्चन सिंह के अनुसार पंचपरमेश्वर 1916 को इनकी पहली हिंदी कहानी मानी जाती है। अगर ऑप्शन में ये ऑप्शन में पंचपरमेश्वर और सोत दोनों ऑप्शन में दिए हुए हो तो आप लोगों को प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है कि वहाँ पर आपको मिलेगा कि डॉक्टर बच्चन के अनुसार जो है प्रेमचंद जी की पहली हिंदी कहानी कौन सी मानी जाती है। तो बच्चन के अनुसार अगर पूछ लिया जाए तो 1916 में पंचपरमेश्वर को ही माना जाता है। हर एक बिंदुओं को आपको समझ के साथ करना है। बढ़ते हैं आगे। प्रथम हिंदी कहानी संग्रह सोजे सप्त सरोज। प्रथम हिंदी कहानी संग्रह कौन सी है? सप्त सरोज, जो कि जून 1917 में प्रकाशित हुई। प्रेमचंद जी की प्रथम उर्दू कहानी संग्रह सोजे वतन हमने देख ली थी, लेकिन हिंदी की अगर पूछ ली जाए तो प्रथम हिंदी कहानी संग्रह कौन सा माना जाता है, वो है सप्त सरोज 1917 में प्रकाशित हुआ। लगभग 300 कहानियाँ प्रेमचंद जी ने लिखी, जो मानसरोवर सरोवर नाम से आठ भाग में संकलित है। नाम मानसरोवर नाम से जो आठ भाग में संकलित प्रेमचंद जी की 300 कहानियों को संग्रहित किया, संकलित किया गया है, ये भी पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं आगे, इनकी मुख्य मुख्य कहानी संग्रह देख लेते हैं प्रेमचंद जी के, क्योंकि परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है। उनके जो प्रमुख कहानियाँ होती है, जैसे कि नमक का दरोगा हुआ, बूढ़ी काकी हुई, पूस की रात हुई, ठाकुर का कुआँ, इनके कई बार जो है प्रकाशन वर्ष भी पूछ लिए जाते हैं, तो देख लेते हैं एक बार से हम रिवाइज कर लेते हैं। प्रेम पूर्णिमा 1918 की, प्रेम प्रसून 1924, प्रेम प्रतिमा 1926, प्रेम तीर्थ 1928, शब्द सुमन 1930, कफन 1936। वेरी इंपॉर्टेंट कहानी है, अंतिम कहानी भी मानी जाती है ये प्रेमचंद जी की। उसके बाद प्रमुख कहानियाँ ये थे इनके कहानी संग्रह ये, और प्रमुख कहानियाँ देख लेते हैं। नमक का दरोगा 1913, बूढ़ी काकी 1920, आप बीती 1923, शतरंज के खिलाड़ी 1925, मंत्र 1928, पूस की रात 1930 आदि है। और उसके बाद एक और देख लेते हैं ठाकुर का कुआं, ये भी कई बार परीक्षा में पूछा पूछी जाती है। तो ठाकुर का कुआं 1932 की कहानी है। बढ़ते हैं आगे। प्रेमचंद जी जो है द्वारा कहा गया कथन देख लेते हैं, क्योंकि कथनों से संबंधित भी कई बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा कहा गया कथन है कि सबसे उत्तम कहानी वह होती है जिसका आधार किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित होता है, यानी मनोवैज्ञानिक सत्य पर होता है। सबसे उत्तम कहानी वह होती है तो जिसका आधार जो है मनोवैज्ञानिक सत्य पर होता है। सबसे उत्तम कहानी किसने वह होती है, ये कथन किसके द्वारा कहा गया? मुंशी प्रेमचंद जी से का ये कथन है। कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। कहानी के संबंध में इन्होंने बताया कि सबसे उत्तम कहानी वह होती है जो कि मनोवैज्ञानिक सत्य पर, जिसका आधार मनोवैज्ञानिक सत्य पर हो। इस प्रकार से बढ़ते हैं आगे। दूसरा प्रश्न, इंदुमती का प्रकाशन पहली बार सरस्वती पत्रिका में कब हुआ? तो इंदुमती जो है किशोरीलाल गोस्वामी जी की कहानी है, तो इसका प्रकाशन सरस्वती पत्रिका में 1900 में हुआ। देख लेते हैं इससे संबंधित और अन्य तथ्य। तो सन 1900 में किशोरीलाल गोस्वामी की इंदुमती नामक कहानी पर नव प्रकाशित हिंदी पत्रिका सरस्वती में प्रकाशित हुई। और हिंदी की सर्वप्रथम कहानी कौन सी रही, इस विषय में विभिन्न विद्वानों के अपने अपने मत रहे। अलग अलग विद्वानों ने हिंदी की प्रथम कहानी अलग अलग लेखकों द्वारा लिखी गई मानी। उससे संबंधित जो हम देख लेते हैं, सबसे पहले किन किन कहानियों को हिंदी की प्रथम कहानी माना गया तो देख लेते हैं। सैयद ईशा अल्लाह खां की रानी केतकी की कहानी को भी हिंदी की प्रथम कहानी बताया गया। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद द्वारा राजा भोज का सपना भी हिंदी की प्रथम कहानी मानी गई है। और किशोरी लाल गोस्वामी जी द्वारा रचित इंदुमती 1900 ईस्वी में सरस्वती में जो प्रकाशित हुई, इसको भी हिंदी की प्रथम कहानी बताया गया। और माधव प्रसाद सप्रे जी द्वारा लिखी गई एक टोकरी भर मिट्टी 1901, इसे भी हिंदी की प्रथम कहानी माना गया। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा लिखी गई ग्यारह वर्ष का समय 1903 में जो है इसे भी हिंदी की प्रथम कहानी की श्रेणी में रखा गया। फिर बंग महिला यानी कि राजेंद्र बाला घोष द्वारा लिखी गई दुलाई वाली कहानी जो है हिंदी की प्रथम कहानियों के अंतर्गत आती है। तो अलग अलग विद्वानों ने हिंदी की प्रथम कहानी अलग अलग मानी है। कुछ कहानियाँ मैंने आपको बता दी, इन कहानियों के नाम, इन इन कहानियों को हिंदी की प्रथम कहानियों की श्रेणी में रखा गया। लेकिन सर्वमान्य तौर पर, अगर सर्वमान्य तौर पर पूछ लिया जाए तो ये पूछ लिया जाए प्रश्न में हिंदी की प्रथम कहानी कौन सी है, तो हम इंदुमती पर ही जो है इंदुमती ही इसका आंसर बताएंगे, क्योंकि किशोरी लाल गोस्वामी जी द्वारा रचित उन्नीस सौ ईस्वी में मुख्यतः हिंदी की प्रथम कहानी का जो है सर्वमान्य विभिन्न विद्वानों ने इसे प्रथम कहानी का दर्जा दिया है। I hope आप समझ रहे होंगे। बढ़ते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन। जयशंकर प्रसाद की पहली कहानी कौन सी थी? तो जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी निम्नलिखित में से ग्राम मानी जाती है। तो देख लेते हैं जयशंकर प्रसाद जी की और अन्य प्रमुख काव्य कृतियाँ व उनसे संबंधित रचनाएं। तो हिंदी साहित्य के साहित्यकार लेखक जो अठारह सौ नवासी, तीस जनवरी अठारह सौ नवासी में इनका जन्म हुआ, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस में इनकी मृत्यु हो गई। उनकी प्रमुख काव्य कृतियाँ रही चित्राधार, कानन कुसुम, झरना झरना से जो है छायावाद का आरंभ माना जाता है झरना रचना से। फिर है आशु, लहर और कामायनी। कहानी के क्षेत्र में प्रसाद जी के प्रमुख कथा संग्रह कौन कौन से प्रकाशित हुए ये भी देख लेते हैं, क्योंकि कई बार इनके जो कहानी कथा संग्रह है कई बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इनको क्रम वाइज लगाइए। तो इस प्रकार से छाया, प्रतिध्वनि, आकाशद्वीप, आंधी और इंद्रजाल, इन्होंने जो है पांचों कहानी संग्रहों में जो प्रसाद जी ने कुल सत्तर कहानियों को प्रकाशित किया। कई बार प्रसाद जी की कहानियों की संख्या भी पूछ ली जाती है, लगभग कितनी कहानियों को प्रसाद जी ने संग वो प्रकाशित किया, तो सत्तर कहानियों को, और कितने संग्रहों में प्रकाशित किया, पांच कहानी संग्रहों में। उन कहानी संग्रहों में कौन कौन से शामिल, कौन सा शामिल नहीं है, इस प्रकार से पूछा जा सकता है। तो छाया, प्रतिध्वनि, आकाशद्वीप, आंधी और इंद्रजाल, इन सभी रचनाओं को आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी चार। मीराबाई को किसकी शिष्या कहा जाता है, अर्थात मीराबाई के गुरु का नाम बताइए। आपको गुरु का नाम बताना है मीराबाई के, तो आंसर हो जाएगा हमारा रैदास। रैदास जी जो है मीराबाई के गुरु रहे हैं। तो रैदास के संबंध में भी मुख्य बिंदु देख लेते हैं।
गुरु रविदास अथवा रैदास मध्यकाल में एक भारतीय संत थे। रैदास जात पात के अंत विरोध में कार्य किया करते थे। रैदास सतगुरु व जगत गुरु की उपाधि प्राप्त थी, यानी ये पूछा जा सकता है सतगुरु व जगत गुरु की उपाधि निम्नलिखित में से किस संत कवि को प्राप्त थी? तो रैदास जी को। रैदास ने रैदासिया और रविदासिया पंथ की स्थापना भी की है। मीराबाई का जन्म चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ, पंद्रह सौ छियालीस में इनकी मृत्यु हो गई। सोलह सोलहवीं शताब्दी की एक कृष्ण भक्त की कवयित्री रही है। मीराबाई में कृष्ण भक्त के स्फुट पदों की रचना की गई और संत रैदास या रविदास उनके गुरु थे। मीराबाई के गुरु कौन थे? रैदास अथवा रविदास। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या पाँच। एक पंक्ति दी गई है, प्रसिद्ध पंक्ति है, कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है, तो ये बताना है ये पंक्ति किस लेखक द्वारा लिखी गई अर्थात किस कवि की है। तो पानी परात को हाथ छुओ नाही नैनन के जल सो परात धोए, ये पंक्तियाँ जो है नरोत्तम दास जी की है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। तिरसठ शलाका पुरुषों के जीवन का वर्णन जो है किसमें किया गया? तो तिरसठ शलाका पुरुषों के जीवन का वर्णन हमें महापुराण में देखने को मिलता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी, महापुराण। तो महापुराण के रचनाकार जो रहे पुष्यदंत, जो कि दसवीं शताब्दी के अपभ्रंश भाषा के प्रमुख कवि में शामिल है। स्वयंभू के बाद जो है पुष्यदंत का ही नाम आता है। तो अपभ्रंश भाषा में रचित महान ग्रंथ जो है महापुराण की रचना महाकवि पुष्यदंत की लेखनी से प्रस्तुत अमर काव्य है। इनका यो ये एक अमर काव्य माना जाता है। इसमें जो है तिरसठ महापुरुषों के जीवन का वर्णन इसमें बताया गया है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या सात। ब्रह्मांड ही मैं जानन की भेऊं, जो ये पंक्तियाँ है भाई ये आप देख सकते हो, ये अपभ्रंश भाषा में लिखी गई है, इसलिए जो है सही ढंग से उच्चारित नहीं की जा रही। तो इस प्रकार से ये जो पंक्तियाँ लिखी गई हैं, मिट्टी पानी कुश लई पड़ित घर ही बसई अग्नि हुणती, जो इस प्रकार से जो ये पंक्ति आपको देखने को मिली हुई है, तो ये किस पंक्ति मतलब किस कवि से संबंधित है, यानी किस कवि द्वारा लिखी गई है अपभ्रंश भाषा की ये आदिकाल के अंतर्गत आने वाली ये पंक्तियाँ है। तो देख लेते हैं, सही आंसर हो जाएगा हमारा सरहप्पा। सरहप्पा की ये प्रमुख पंक्तियाँ रही है। सरमा सरहप्पा की जो भाषा है वो देशी भाषा मिश्रित अपभ्रंश मानी जाती है, यानी पुरानी हिंदी मानी जाती है। और सरहप्पा को हिंदी का पहला कवि माना जाता है और सिद्धों के भी प्रथम कवि रही है। और हिंदी का पहला कवि किन्होंने माना सरहप्पा को, वे विद्वान रहे हैं राहुल सांकृत्यायन। कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ अलग अलग विद्वानों द्वारा हिंदी के प्रथम कवि अलग अलग माने हैं। तो सरहप्पा को किसने माना, स्वयंभू को किसने माना, जो है पुष्य व पुंड को किसने माना, उसके बाद जो है अब्दुल रहमान को किसने माना, ये तथ्य हम जो है बार बार पहले कर भी चुके हैं। आप आपके लिए कमेंट बॉक्स में एक प्रश्न का आपको आंसर देना है। हिंदी के प्रथम कवि विभिन्न विद्वानों के द्वारा किस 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 कवि को किसने माना है, ये आप कमेंट बॉक्स में लिख करके बता सकते हो, ताकि आपके अच्छे से रिवीजन हो सके। और जो है आप जब परीक्षा में इससे संबंधित एक प्रश्न तो अवश्य ही आपको देखने को मिलता है कि हिंदी के प्रथम कवि या प्रथम कवि से संबंधित कोई भी तथ्य हो तो आपको परीक्षा में अवश्य ही एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। तो कमेंट बॉक्स में आप इस प्रश्न का आंसर दोगे कि विभिन्न विद्वानों के द्वारा हिंदी के प्रथम किस कवि को किस किस विद्वान ने किस कवि को हिंदी का प्रथम कवि माना। तो आप तीन चार कवियों को माना गया है हिंदी का प्रथम कवि, आप सभी का बता सकते हो कि किस विद्वान द्वारा माना गया है। जैसे कि मैंने आपको बताया सरहप्पा को किसने माना, स्वयंभू को किसने माना, अब्दुल रहमान को किसने माना, पुष्य व पुंड कवि को किसने माना। तो इस प्रकार से चारों कवियों के नाम नामों को आप लिख करके ये बता सकते हो किस कवि को किस विद्वान ने हिंदी का प्रथम कवि माना है। ये आपके लिए एक होमवर्क है, क्योंकि आप कमेंट बॉक्स में किसी भी प्रश्न का आंसर नहीं देते, इसलिए मुझे भी नहीं पता चलता कि भाई आपको वीडियोज़ अच्छी लग रही है या फिर आपके लिए जो प्रश्न मैं करा रही हूँ परीक्षा की दृष्टि से जो है आपके लिए मददगार साबित होंगे। तो इतना तो मैं आपको कहना चाहूँगी फिर एक बार से, जो हम प्रश्न कर रहे हैं ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, कई बार पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और इन्हीं तथ्यों में से आपको परीक्षाओं में प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो देख लेते हैं, सरहप्पा को हिंदी का पहला कवि माना और क्योंकि उनकी भाषा हमें सर्वप्रथम पुरानी हिंदी के में के शब्द दिखाई देते थे। क्यों माना गया? क्योंकि इनकी भाषा में जो है पुरानी हिंदी के शब्द दिखाई दिए थे, इसीलिए हिंदी का प्रथम कवि माना गया। सरहप्पा दोहा छंद के प्रथम प्रयोक्ता माने जाते हैं। दोहा अपभ्रंश का स्वयं का छंद माना जाता है। कई बार पूछा जाता है दोहा किस किस से संबंधित है या किसका छंद है, तो अपभ्रंश का। गाहा या गाथा, जो गाहा है या फिर गाथा कहे तो ये जो है ये प्राकृत का छंद है।
प्राकृत। और दोहा या दूहा भी कह सकते हैं, दोहा या दूहा जो है अपभ्रंश का। और ये गाहा या गाथा, दोहा या दूहा, गाहा कहने से जो ना, दूहा कहने से प्राकृत का बोध होता है और गाहा या गाथा कहने से हमें जो है, सॉरी भाई, दूहा कहने से अपभ्रंश का बोध होता है, गाहा या गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता है। ये कथन भी कहा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगर इससे संबंधित कोई कथन भी पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हो रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा ये कथन कहा गया है। तो इस प्रकार से हर एक प्रश्न को एक दूसरे से पॉइंटों को रिलेट करते हुए जितने आप करोगे तो उतने ही जल्दी आपके ये, उतने ही जो है आपको ये तथ्य याद रह पाएंगे। तो देख लेते हैं अगला प्रश्न हम, अगला हमारा पॉइंट है पुरानी hindi को व्यापक काव्य भाषा का ढांचा जो है शौरसेनी प्रस्तुत अपभ्रंश अर्थात ब्रज भाषा और खड़ी बोली का था और ब्रज व खड़ी बोली पश्चिमी hindi से उत्पन्न हुई, यह hindi की अपनी बोलियां हैं। ये आप देख सकते हो। बढ़ते हैं आगे प्रश्न संख्या आठ, इतिहास केवल घटनाओं का अन्वेषण व संकलन मात्र नहीं अपितु उनके भीतर कार्यकरण श्रृंखला विद्वान है। ये किस पाश्चात्य विद्वान द्वारा कहा गया कथन है कि इतिहास केवल घटनाओं का अन्वेषण एवं संकलन मात्र नहीं अपितु उनके भीतर कार्यकरण श्रृंखला विद्वान है। तो ये कहा गया है हीगल जी द्वारा, पाश्चात्य विद्वान रहे हैं हीगल, तो इनके द्वारा कहा गया कथन है। बढ़ते हैं आगे, कलम का मजदूर जीवनी के लेखक कौन है? तो मदन मोहन जो, जो मदन गोपाल जी जो है कलम के मजदूर जीव शीर्षक नाम से इन्होंने जीवनी लिखी है। और शिवरानी देवी ने भी जो है मुंशी प्रेमचंद जी के जीवनी लिखी है और अमृत राय जी ने भी प्रेमचंद पर जीवनी लिखी है जिसका नाम है अमृत राय की जीवनी कल, कलम का, सॉरी भाई, कलम का सिपाही, कलम के सिपाही नाम से जो है अमृत राय ने लिखे हैं मुंशी प्रेमचंद जी के जीवन पर आधारित। इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे, अकाल पुरुष गांधी जीवनी के लेखक कौन है? तो अकाल पुरुष गांधी, गांधी जी के जीवन से संबंधित जो जीवनी लिखी जैनेन्द्र जी ने। जैनेन्द्र जी से संबंधित प्रमुख कहानियाँ और उपन्यास से संबंधित परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहले देख लेते हैं जैनेन्द्र जी का जन्म 1905 में, मृत्यु 1988 में। उनकी प्रमुख कहानियाँ संग्रह है फांसी। सबसे पहले पूछ ली जाए सबसे पहले कहानी संग्रह कौन सी मानी जाती है तो फांसी उन्नीस सौ उनतीस। फिर है वायतियान 1930, फिर नीलम देश की राजकन्या 1933, एक रात 1934, दो चिड़िया 1935, पाजीव 1942 और जयसंधिया उन्नीस सौ उनचास। इस प्रकार से जैनेन्द्र जी के कुछ उपन्यास भी है जो कि प्रसिद्ध हुए हैं, परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जैसे कि परख, सुनीता और त्यागपत्र। परख इतना इम्पोर्टेंट नहीं, इनकी वैसे तो परीक्षाओं में पूछा जाता है, लेकिन इनको परख उपन्यास के ऊपर जो है इतनी प्रसिद्धि नहीं प्राप्त हुई। ये कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि परख परख जो उपन्यास है परीक्षाओं में पूछा ही नहीं जाता, तो परख उपन्यास भी पूछा जाता है। फिर सुनीता उपन्यास 1935, फिर जो है त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस। इसी कारण इनके जो और इस तीन प्रसिद्ध उपन्यास हमने देख लिया, साथ ही कुछ कहानी भी देख ली जैनेन्द्र से संबंधित। और जैनेन्द्र जी की ये जितनी भी कहानी है ये सभी इम्पोर्टेंट है, सभी परीक्षाओं में पूछी जाती हैं। उसके बाद देख लेते हैं अगला प्रश्न। प्रश्न है अगला हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह। पाए महावरदेन को नाइन बैठी आए, फिरी फिरी जाने महामारी एडी मिडित जाए, तो मिटती जाए। इस प्रकार से इस इन पंक्तियों में ये पूछा हुआ है कि इसमें कौन सा अलंकार है, तो इस पंक्तियों में हमें भ्रांतिमान अलंकार देखने को मिलता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या बारह, प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है? तो निम्नलिखित में से प्रेम वाटिका के रचनाकार है रसखान जी। रसखान प्रेम वाटिका के रचनाकार रहे हैं। उनके द्वारा लिखी गई प्रेम वाटिका एक प्रसिद्ध कीर्ति है। इस कीर्ति की रचना सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी में की गई। उसके बाद बात करें आगे, न्यून शब्द का विलोम बताइए। तो न्यून का विलोम हो जाएगा अधिक। जो हमारे तत्सम शब्द होंगे उनका विलोम हम जो है तत्सम शब्दों को ही लगाएंगे, और जो हमारे तद्भव शब्द होंगे उनका विलोम हम जो है तद्भव शब्दों को ही लगाएंगे। तो ये बात आपको विलोम करते हुए ध्यान रखनी है कि तत्सम शब्दों का विलोम तत्सम ही बताना है और तद्भव शब्दों का विलोम आपको तद्भव ही बताना है। न्यून का अर्थ होता है कम और अधिक का अर्थ होता है ज़्यादा, इसलिए न्यून का अर्थ विलोम हो जाएगा अधिक और कम का विलोम हो जाएगा ज़्यादा। इसके बाद देख लेते हैं अल्प का भी मतलब होता है कम और अमित का अर्थ होता है अत्यधिक, तनिक का अर्थ होता है थोड़ा। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न नंबर चौदह, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है? तो स्त्रीलिंग में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रयुक्त होगा? जब आप स्त्रीलिंग और पुल्लिंग की पहचान करो तो मेरा या मेरी शब्द के आगे लगाकर वाक्य बना करके आप पहचान कर सकते हो, क्योंकि जैसे कि मेरा हृदय, मेरी हृदय नहीं कहेंगे, मेरा हृदय कहेंगे तो ये पुल्लिंग हो गया। हृदय भी जो पुल्लिंग है हमारा। उसके बाद ऋण है, ऋण जो है होगा मेरा ऋण होगा, मेरी ऋण नहीं होता। ये ऋण भी हमारा पुल्लिंग है और वन भी हमारा पुल्लिंग है। मेरा या मेरी दीक्षा लगाएंगे तो मेरा दीक्षा होगा या मेरी दीक्षा, मेरी दीक्षा, तो क्या हो जाएगा, तो मेरी दीक्षा, यानी ये हमारा हो जाएगा स्त्रीलिंग। इस प्रकार से आपको पहचान करनी है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या पंद्रह, अनुराग शब्द का विलोम बताइए। तो अनुराग शब्द का विलोम हो जाएगा विराग।
उसके बाद देख लेते हैं आकर्षण का विलोम हो जाएगा। और अन्य ऑप्शनों के अनुसार जब हम देखें तो आकर्षण का विलोम हो जाएगा विकर्षण, और विराग का विलोम हो जाएगा अनुराग, और राग का विलोम हो जाएगा द्वेष। बढ़ते हैं आगे, बहुत प्रिय के लिए मुहावरा बताइए। तो बहुत प्रिय लगना क्या होता है? आँखों का तारा होना। तो इसके बाद देख लो और अन्य जो हमारे मुहावरे हैं उनसे संबंधित, आँख से ओझल होने का मतलब होता है दूर चले जाना, आँखों का तारा होना अत्यधिक प्रिय होना अर्थात बहुत प्रिय होना, आंखें चार होना देखा दाखी होना, आंखों में धूल झोंकना धोखा देना। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या सत्रह, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द छाटिए। तो स्त्रीलिंग शब्द मैंने अभी बताया था, मेरा या मेरी आगे शब्द के आगे लगाकर वाक्य बनाकर आप छाट सकते हो। तो मेरी आलू होता है मेरा आलू, मेरा आलू होता है पुल्लिंग है। मेरी मटर या मेरा मटर, तो मेरी मटर होता है मटर होगी हमारी स्त्रीलिंग। टमाटर होता है मेरा टमाटर, तो पुल्लिंग हो जाएगा। मेरा धनिया पुल्लिंग हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या हमारी अट्ठारह, वह धीरे धीरे मेरी ओर आ रहा है, वाक्य में क्रिया विशेषण पद बताइए। तो जब शब्द क्रिया की विशेषता बताता है तो उन्हें क्रिया विशेषण कहा जाता है। तो इसमें क्रिया की विशेषता क्या बताई जा रही है, किस प्रकार से आ रहा है, तो धीरे धीरे आ रहा है, तो इसमें क्रिया की विशेषता बताई जा रही है, तो क्रिया विशेषण पद हो जाएगा हमारा धीरे धीरे। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं और अन्य जब शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। उसके बाद प्रश्न संख्या उन्नीस, जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके उसे वाक्यांश के लिए शब्द बताइए। तो जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके, व्यक्त मतलब का मतलब होता है कहना, जो वाणी के द्वारा हम किसी बात को कह ना सके, व्यक्त ना कर सके, तो उसका आंसर क्या होगा हमारा, वो हो जाएगा अनिर्वचनीय। तो अनिर्वचनीय हमारा आंसर हो जाएगा। तो देख लेते हैं और अन्य ऑप्शनों के अनुसार मासिक क्या होता है, मन से जुड़ी हुई बातें। उसके बाद जो है अव्यक्त क्या होता है, जिसके जिसे व्यक्त न किया जा सका सकता सके। और मौखिक क्या होता है, मुख से कही जाने वाली बात। मानसिक क्या होता है, मन से जुड़ी हुई बातें। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी बीस, कर्ता शब्द का स्त्रीलिंग बताइए। तो इनमें कर्ता शब्द का स्त्रीलिंग हो जाएगा कर्तरी। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हो जाएगा हमारा प्रश्न संख्या इक्कीस, व्यंजन संधि का शब्द बताइए। तो व्यंजन संधि का जो शब्द होगा वो हो जाएगा हमारा जगदीश, क्योंकि जगत प्लस में ईश हो जाएगा। तो जब कोई भी व्यंजन किसी स्वर या व्यंजन से मिले। कोई व्यंजन, व्यंजन की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो जैसे कि तय, तय का मेल अगर किसी स्वर या फिर तय का मेल किसी स्वर या फिर किसी व्यंजन से ही हो तो वो वहाँ पर हमारी कौन सी संधि हो जाती है, व्यंजन संधि। यहाँ पर व्यंजन आना आवश्यक होता है क्योंकि ये व्यंजन की, की बात करें तो हम आद जब हमारा हलंत लगेगा तो ही हमारा व्यंजन होगा, अगर हम हलंत नहीं लगाएंगे तो इसमें ए हमारा स्वर मिल जाएगा। तो इस प्रकार से और ऑप्शनों के अनुसार जब हम और उदाहरणों के तौर पर जब हम बात करें तो व्यंजन संधि की, तो व्यंजन संधि जैसे कि वाक प्लस में ईस, यहाँ पर हमारा व्यंजन देखने को मिल ही रहा होगा, साथ में हम स्वर का मेल करते हैं तो बन जाएगा हमारा वाग, वा, वागीश। संधि जब के टॉपिक को हम करेंगे तो एक एक संधि को आपको हम, हम जो है अच्छे से करेंगे, क्योंकि स्वर संधि के पांच भेद होते हैं। व्यंजन संधि किस प्रकार से जो है तोड़ी जाती है, इस पर इन सभी बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। हर एक संधि को समझेंगे, किस वर्णों के मेल से कौन सा वर्ण मिल जाता है, तो संधि का टॉपिक होगा तभी आपको जो है ये चीज़ें समझ आएगी। फिर दिक् प्लस में गज हो जाएगा दिग्गज, अच प्लस में अंत हो जाएगा अजंत। इस प्रकार से जहाँ पर च और क और ये वाला क आपको ये व्यंजन ही दिखाई दे रहे होंगे, इनके नीचे हलंत लगे हुए हैं, तो इनमें जो है स्वरों का मेल है या फिर किसी व्यंजन का मेल है, तो यहाँ पर हमारी व्यंजन संधि ही होगी। तो बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या बाईस। वह दौड़ता फिरता है, वह दौड़ता फिरता है, वाक्य में दौड़ना क्रिया है। दौड़ना किस प्रकार की क्रिया है वाक्य में, तो वाक्य में दौड़ना एक जो है अकर्मक क्रिया है। तो इस प्रकार जब, जब किसी क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है तो ये फिरना, दौड़ता फिरता है, तो सॉरी भाई, ये दौड़ना हमारा जो है एक क्रिया है। ये क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है, कर्ता पर, वह हमारा क्या है, कर्ता। तो जब किसी क्रिया का फल जो है कर्ता पर पड़ता है तो वह हमारी अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे कि रीमा हंसती है, तो हंसने का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, रीमा पर। कौन हंसती है, रीमा हंसती है, तो कौन सी क्रिया हो जाएगी हमारी अकर्मक क्रिया। बच्चा रो रहा है, रोने का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, बच्चे पर। बच्चा क्या हमारा कर्ता। तो जब कर्ता पर किसी क्रिया का प्रभाव पड़ता है तो वही हमारी, वह हमारी कौन सी होती है, अकर्मक क्रिया। जिस क्रिया का प्रभाव कर्ता पर न पड़े, कर्म पर पड़ता है, वह हमारी क्या होती है, वह हमारी सकर्मक क्रिया होती है। जिस प्रकार उदाहरण के रूप में आप समझोगे, रीमा ने सेब खाया, रीमा हंसती है तो हंसने का प्रभाव रीमा पर, पर पड़ रहा है, तो रीमा करता है, तो ये हो जाएगी हमारी अकर्मक क्रिया। लेकिन रीमा ने सेब खाया, यहाँ क्रिया क्या है, खाया जाना, तो ये खाया हमारी क्रिया हो गई, किस पर, किस पर प्रभाव पड़ रहा है, सेब पर। सेब हमारा क्या है, कर्म। तो जब कर्ता जब क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है तो वहाँ कौन सी क्रिया हो जाएगी हमारी, तो वहाँ हो जाएगी हमारी सकर्मक क्रिया। इस प्रकार आप जो है समझ करके प्रश्नों का उत्तर दे सकते हो। तो जैसे कि मोहन पानी पी रहा है, पी पिया जा रहा है, क्या पिया जा रहा है? पानी। तो मोहन हो गया हमारा कर्ता, लेकिन पानी हो गया हमारा कर्म और पीना हो गया हमारी क्रिया। तो ये क्रिया का प्रभाव पानी पर पड़ रहा है, क्या पिया जा रहा है? पानी को पिया जा रहा है। तो ये पीने का प्रभाव जब हमारा कर्म पर पड़ता है तो वहाँ हो जाएगी हमारी सकर्मक क्रिया। I hope अब भैया आपको समझ आ रहा होगा, क्योंकि अगर बोर्ड पे कराते तो एक एक शब्द पॉइंटों को अच्छे से आपको मैं तोड़ करके यहाँ पर मैं दिखा सकती थी, लेकिन जब पीडीएफ के थ्रू हम ऐसे कर रहे हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ रहा होगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आती है, लगती है कहीं ना कहीं आपकी परीक्षाओं के लिए ये क्लास मददगार साबित होगी, तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक कर दिया करो और साथ ही जो है लास्ट में कमेंट भी करके बताया करो आपकी आपको वीडियोस कैसी लगी, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से मुझे और जब मैं नेक्स्ट क्लास बनाती हूँ और हिंदी साहित्य के या व्याकरण से संबंधित और अन्य महत्वपूर्ण पॉइंटों को इकट्ठा करती हूँ तो और मोटिवेशन के साथ और अच्छे अच्छे जो है तथ्यों को मैं लाने की पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। तो मोटिवेशन के साथ हम जब काम करते हैं तो वे अपना आप में अपने आप में ही अच्छा काम हो जाता है। तो अपने सपोर्ट के लिए भी मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि <laughs> मुझे भी आप लोगों के सपोर्ट की जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और आपकी हेल्प के लिए जो है मैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेकर के इसी प्रकार से हर रोज़ आती रहूँगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट अवश्य किया करो। तो देख लेते हैं अगला प्रश्न हमारा जो है, जहाँ कर्ता कार्य, अगला पॉइंट हमारा देख लेते हैं, जहाँ कर्ता कार्य को स्वयं न करके किसी दूसरे से करवाता है वो हमारी क्या हो जाती है, प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे कि बोलना, बोलवाना, पढ़ना, पढ़वाना, खाना, खिलवाना, इस प्रकार से ये शब्द आया जाए तो आपको मिलेगी वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया। जिस सकर्मक क्रियाओं में एक साथ दो दो कर्म होते हैं वह हमारी द्विकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे शिक्षक ने विद्यार्थी को पुस्तक दी, यहाँ पर शिक्षक हो जाएगा हमारा कर्ता और विद्यार्थी और पुस्तक हो जाएंगे हमारे जो है कर्म। तो यहाँ पर दो कर्म आपको दिखाई दे रहे हैं, विद्यार्थी और पुस्तक। तो इसका क्रिया का प्रभाव जो दो कर्मों पर पड़ रहा है तो वो हो जाएगी हमारी द्विकर्मक क्रिया। I hope आपको समझ आ रहा होगा। तो उदाहरण के रूप में आप देख सकते हो कि शिक्षक ने विद्यार्थी और पुस्तक शिक्षक ने विद्यार्थी को पुस्तक दी। इस वाक्य में क्रिया के व्यापार का फल दो कर्मों व पुस्तक व विद्यार्थी पर पड़ता है, इसलिए इस वाक्य में द्विकर्मक क्रिया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या तेईस।
व्यंजन शब्द संधि का शब्द कौन सा है? तो अभी हमने देखा था जगत प्लस में ईश हो जाएगी हमारी व्यंजन संधि। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से जो परिवर्तन होता है उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे वाक प्लस में ईश वागीश, दिग प्लस में गज दिग्गज, अच प्लस में अंत अजंत। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या चौबीस। मैं गया था और मेरा भाई वहीं यहीं रहा, वाक्य में समुच्चय बोधक पद बताइए। तो इसमें जब दो वाक्यों को आपस में जोड़ा जाता है और बीच में जो हमारा जोड़ने का कार्य जो शब्द करता है उसे ही हम क्या कहते हैं, समुच्चय बोधक शब्द। जैसे कि इनमें दो वाक्य हैं, मैं गया था एक वाक्य ये, मेरा भाई यहीं रहा दूसरा वाक्य ये, तो इन दोनों वाक्यों को और शब्द से जोड़ा गया है तो और हो जाएगा हमारा समुच्चय बोधक शब्द। तो समुच्चय बोधक पद, भाई पद कहते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा आंसर। तो देख लेते हैं इससे संबंधित कुछ और अन्य महत्वपूर्ण बिंदु जो कि उदाहरण के रूप में आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो देख लेते हैं समुच्चय बोधक दो शब्दों या वाक्यों को जोड़ने वाला संयोजक शब्द को समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। जिस शब्दों की वजह से दो या दो से अधिक वाक्य, शब्द या वाक्यांश जुड़ते हैं उन्हें समुच्चय बोधक कहा जाता है। जहाँ जहाँ पर हमें तब और एक सेकंड, वरना, किंतु, परंतु, इसलिए, बल्कि, ताकि, क्योंकि, या अथवा, एवं, तथा, अन्यथा आदि शब्द होते हैं हमारे समुच्चय बोधक पद। बढ़ते हैं आगे। इन समुच्चय बोधक शब्दों को योजक भी कहा जाता है, यानी दो वाक्यों को जोड़ने वालों को क्या कहते हैं, योजक। कुछ शब्द या भेद प्रकट करते हैं तब शब्दों को वाक्यांशों को जोड़ते हैं। इसे अव्यय का विभाग माना जाता है। इसी वजह से समुच्चय बोधक अव्यय भी कहा जाता है। जैसे और, तथा, एवं, मगर, लेकिन, किंतु, परंतु, इसलिए, इस कारण, अतः, अतः, क्योंकि, ताकि, या अथवा, चाहे, ये हमारे शब्द वे सभी शब्द हैं जो हम एक वाक्य से दूसरे वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं। जैसे कि राम ने खाना खाया और सो गया, सो गया, राम ने खाना खाया और बीच में आ जाएगा हमारा समुच्चय बोधक पद। बढ़ते हैं आगे। उसने बहुत समझाया लेकिन किसी ने उसकी बात नहीं मानी, लेकिन हो जाएगा इस वाक्य में अगर तुम बुलाते तो मैं जरूर आता, अगर तुम बुलाते तो मैं जरूर आता, तो इस वाक्य में हो जाएगा हमारा समुच्चयवाचक तो अगर तो हो जाएगा इसमें। उसके बाद श्रुति और गुंजन पढ़ रहे हैं, इसमें हो जाएगा और सीता ने बहुत मेहनत की फिर भी सफल नहीं हुई, फिर भी हमारा हो जाएगा दो वाक्य को जोड़ने वाला समुच्चय बोधक पद। मुझे टेप रिकॉर्ड या घड़ी चाहिए तो या हो जाएगा इसमें समुच्चय बोधक पद। पढ़ते हैं आगे प्रश्न संख्या पच्चीस, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जातिवाचक नहीं है? तो जातिवाचक हमें बताना है कौन सा शब्द नहीं है। तो गाय हमारी जातिवाचक शब्द है, पर्वत भी, पंखा भी, लेकिन हिमालय हमारा जो कौन सा हो जाएगा व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक संज्ञा है हिमालय, क्योंकि जब किसी का भी नाम आपको दिया गया हो तो वहाँ पर क्या हो जाएगा व्यक्तिवाचक। गाय है, गाय की जाति बताई हुई है, गाय एक प्रकार से जाति को दर्शाया गया है, किसी भी प्रकार की गाय हो जा हो सकती है। अगर ये कह दिया जाता तो देसी गाय, लाल गाय या फिर सफ़ेद गाय, काली गाय, अगर उसका स्पेशल नाम दे दिया जाता तो वहाँ पर व्यक्तिवाचक हो जाता। ये गाय हो, कोई सी भी गाय हो सकती है। पर्वत, पर्वत का भी यहाँ पर कोई नाम नहीं है, पर्वत कहा गया है, पर्वत भी एक जाति को दर्शाता है, कोई भी पर्वत हो सकता है, हिमालय पर्वत, अरावली पर्वत आदि। पंखा, पंखा भी का भी जो है जाति समूह को दर्शाया है। जाति एक जो है पंखे की जाति होती है, किसी भी प्रकार का पंखा हो सकता है, टेबल फैन हो सकता है या छत का पंखा हो सकता है। पंखे का रंग बता दिया जाए, नीला पंखा, काला पंखा, इस प्रकार से किसी का अगर स्पेशल का कोई एक नाम नहीं दिया हुआ वो वहाँ हमारी जातिवाचक होती है। लेकिन किसी का नाम दे दिया जाए, वैसे तो हिमालय पर्वत है लेकिन नाम दे दिया गया हिमालय, तो नाम अगर दे दिया गया है तो ये जातिवाचक न हो करके जो है व्यक्तिवाचक है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या छब्बीस, निम्नलिखित में से भाववाचक संज्ञा शब्द पहचानिए। तो कौमार्य हो जाएगा हमारा इसमें भाववाचक संज्ञा। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। इससे संबंधित आप लोगों को पता ही है भाववाचक संज्ञा क्या होती है। वे संज्ञा शब्द जिनसे प्राणी, वस्तु के गुण, दोष, अवस्था, दशा आदि का ज्ञान होता है वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे कि मिठास, बुढ़ापा, थकान आदि। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या सत्ताईस, कवि शब्द का बहुवचन अभिव्यक्त होता है। कवि शब्द जो है का बहुवचन कवि होता है। बढ़ते हैं आगे, अगला प्रश्न देख लेते हैं। मैं दिल्ली जा रहा हूँ वाक्य में किस काल का है? तो मैं दिल्ली जा रहा हूँ यह वाक्य जो है अपूर्ण वर्तमान है, अभी गया नहीं है, जा रहा है, रास्ते में ही है और वर्तमान में जा रहा है तो अभी अपूर्ण वर्तमान है। और वर्तमान के लगभग छह भेद होते हैं, सामान्य वर्तमान, अपूर्ण वर्तमान, पूर्ण वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान, तत्कालीन वर्तमान और संभाव्य वर्तमान। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या हमारी प्रश्न संख्या उनतीस, साकेत महाकाव्य में किसका प्रभाव दिखाई देता है? तो साकेत महाकाव्य में आर्य समाज का प्रभाव दिखाई देता है। राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त भारतीय संस्कृति के अमर गायक हैं। इनकी रचनाओं में भारतीय संस्कृति और राष्ट्रीय जन जागरण के स्वर सुनाई देते हैं। मैथिली शरण गुप्त की अन्य प्रमुख कृतियाँ कौन कौन सी है? हेमंत, साकेत, रंग मेरा भंग, झनकार, भारत भारती, द्वापर, जयद्रथ वध, पंचवटी, त्रिपथा, त्रिपकथा और ये कुणाल गीत, द्वापर, काबा और करबला, ये सभी के सभी जो है मैथिली शरण जी, मैथिली शरण गुप्त जी की जो है मैथिली शरण गुप्त जी की प्रमुख रचनाएं हैं। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या तीस। आज का प्रश्न संख्या, आज के प्रैक्टिस सेट का प्रश्न संख्या हमारा हमारा तीस है और ये हमारा अंतिम प्रश्न है आज के प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत, क्योंकि आज के प्रैक्टिस सेट में प्रैक्टिस सेट नंबर तीन में हमने तीस प्रश्नों को ही लिया है। तो विद सॉल्यूशन के साथ, विद एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को यहाँ प्रश्न देखने को मिल ही रहे होंगे। I hope आपको वीडियो भी पसंद आ रही होगी और आपकी परीक्षाओं के लिए ये काफ़ी मदद करेगी। तो वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को आप like, comment, share and subscribe अवश्य करना। तो अंतिम प्रश्न देख लेते हैं। प्रकाशित अंग्रेजी उपन्यास लिखने वाले पहले भारतीय कौन से हैं? तो प्रकाशित उपन्यास जो लिखने वाले उपन्यास लिखने वाले पहले भारतीय अगर पूछ लिया जाए तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी रही है। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का पहला उपन्यास एक अंग्रेजी राजमोहन की पत्नी जो है, राजमोहन की पत्नी नाम से इन्होंने उपन्यास लिखा है अठारह सौ चौंसठ और उन्होंने अपने धार्मिक और दार्शनिक निबंध भी अंग्रेजी में लिखना शुरू किया था। वंदे मातरम एक बंगाली कविता है जिसे बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने 1870 के दशक में लिखा था और पहली बार रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा गाया गया। यह कविता राजनीतिक सक्रियता और 1905 में स्वदेशी आंदोलन के लिए एक लोकप्रिय गीत बना है। और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के अन्य उपन्यासों में सभी भाषाएँ शामिल हैं, जैसे कि आनंद मठ इनका प्रसिद्ध उपन्यास है, वंदे मातरम, दुर्गेश नंदिनी और कपाल कुंडला देवी चौधरानी आदि जो हैं इनकी और अन्य उपन्यास रहे हैं। इस प्रकार से प्रैक्टिस सेट नंबर चार हम जो है नेक्स्ट क्लास में करने करेंगे और आप लोगों को देखने को मिल ही रहा होगा कि काफ़ी सारे इम्पोर्टेंट प्रश्न हम इन प्रैक्टिस सेट के माध्यम से करते हुए अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं। तो एक बार से फिर मैं आपको वही बात रिपीट करना चाहूँगी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। हिंदी विषय से संबंधित हर रोज़ अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं और इसी तरह परीक्षा तक अधिक से अधिक महत्वपूर्ण तथ्यों को लेकर के हम आते रहेंगे। साथ साथ अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते रहेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। इसी उद्देश्य के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे। तो पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।